In this module we will discuss social variations. जैसा कि हमने देखा कि एक हनी बी की जो कॉलोनी है उसके अंदर डिफरेंट टाइप्स के ऑर्गेनिजम्स मौजूद हैं, उसके अंदर ड्रोन्स मौजूद हैं, उसके अंदर क्वीन मौजूद है, उसके अंदर वर्कर्स मौजूद हैं। तो ये जो सोशल सिस्टम है ये हनी बी के अलावा कुछ दूसरे इंसेक्ट्स के अंदर या दूसरे ऑर्गेनिजम्स के अंदर भी मौजूद होता है। जिस तरीके से आंट्स की अगर हम बात करें तो इनके अंदर कम्प्लेक्स सोशल कॉलोनी इनकी होती है। इस कॉलोनी के अंदर क्वीन है। क्वीन बेसिकली कॉलोनी की लीडर कहलाती है और इसका मेन जो पर्पस है, इसका जो मकसद है वो कॉलोनी को पॉपुलेट करना है। यानी जो क्वीन है इसका काम रिप्रोडक्शन है और यंग वंस प्रोड्यूस करना है ताकि जो कॉलोनी के मेंबर्स की तादाद को बढ़ाया जा सके। और एक जो फीमेल है वो थाउजेंड्स ऑफ एग्स प्रोड्यूस करती है। फीमेल की अगर हम बात करें तो इनके अंदर जो फीमेल है वो डीप कॉलोनी के अंदर रहती है। ऐसा क्यों है? क्योंकि जितना डीप ये रहेगी उतना इसको ज़्यादा प्रोटेक्शन मिलेगा, क्योंकि जो वर्कर्स होती हैं वो इस कॉलोनी को प्रोटेक्ट कर रही होती हैं। तो फीमेल डीप के अंदर मौजूद होती है ताकि अगर इस कॉलोनी के ऊपर कोई अटैक होता है तो ये प्रोटेक्शन हासिल कर सके। और इसका जो लाइफ स्पैन है वो काफ़ी बड़ा होता है। यानी कुछ केसेस के अंदर ये देखा गया है कि एक क्वीन जो है उसकी जो लाइफ है वो थर्टी इयर्स तक हो सकती है। इसी तरीके से कॉलोनी के अंदर ड्रोन्स मौजूद होते हैं। ड्रोन्स का जो काम है ये जिस तरह हनी बी के अंदर ड्रोन्स का काम रिप्रोडक्शन है, इसी तरीके से यहाँ पे भी जो ड्रोन्स हैं इसका मकसद सिर्फ रिप्रोडक्शन है। रिप्रोडक्शन के बाद इनकी डेथ हो जाती है और बहुत कम देखा गया है, रेयरली इनको जो हाइव है या जो कॉलोनी है उससे बाहर देखा गया है। जबकि जो वर्कर्स हैं, वर्कर्स का काम फोरेजिंग है, यानी फूड की कलेक्शन है, और इसके साथ साथ जो कॉलोनी है उसकी प्रोटेक्शन है। बाज़ दफ़ा ऐसे होता है कि जब फीमेल एग ले करती है तो एग से विंग्ड मेल और फीमेल प्रोड्यूस होते हैं, जिनको अलेट्स या रिप्रोडक्टिव्स कहते हैं। ये जो विंग्ड मेल और फीमेल जब मिच्योर होते हैं तो मिच्योर करने होने के बाद ये इस कॉलोनी को लीव कर देते हैं और ये किसी नई जगह पे जाके सेटलमेंट कर लेते हैं और वहाँ पे एक नई कॉलोनी एस्टेब्लिश कर लेते हैं। तो इस तरीके से ये जो विंग्ड फॉर्म है ये इनकी मदद करती है इनको एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट होने में, एक कॉलोनी से एक नई कॉलोनी को एस्टेब्लिश करने में।